अब देखो गेम बैन हुए एक साल हो चुका है। पिछले फरवरी 2022 को अपना गेम बैन हुआ था और यार ये चल रहा है फरवरी 2023। सो यार बैन एनिवर्सरी यार, मतलब एक साल हो चुका है कंप्लीट। अब देखो यार हैप्पी तो बोल नहीं सकता क्योंकि यार सैड चीज़ है अपने लिए। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि गेम का क्या फ्यूचर है, कब तक जो है गेम आ सकता है, आ भी सकता है या नहीं आ सकता है। सो यार देखो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। अब देखो इससे पहले कि हम आगे बात करें, एक चीज़ पूछना था तुम लोगों से, क्या तुम्हें फ्री फायर ई स्पोर्ट्स के ही वीडियो देखना है या पूरे इंडियन ई स्पोर्ट्स के वीडियो देखना है कि क्या चल रहा है हमारे इंडियन कम्युनिटी में, इंडियन ई स्पोर्ट्स कम्युनिटी के अंदर पूरा मतलब वो देखना है या सिर्फ फ्री फायर ई स्पोर्ट्स का डेडिकेटेड देखना है, कमेंट करके ज़रूर से बताना। फिलहाल यहाँ पर अपन बात कर लेते हैं अभी हमारे फ्री फायर के बारे में। सो यार फ्री फायर का जो अपडेट निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है कि देखो एफ एफ डब्ल्यू एस टी के इसका जो रोड मैप आ चुका है और यार इस रोड मैप में कहीं भी इंडिया नहीं है। और यहाँ पर मतलब यार समझ लो यार, मतलब अप्रैल मई तक तो गेम नहीं आने वाला। बाकी सारे रीजन्स का, ठीक है, बाकी सारे रीजन्स का जो है आ चुका है रोड मैप की कैसे टीम जो है क्वालिफाई करेगी एफ एफ डब्ल्यू एस के लिए, उसमें इंडिया का कहीं भी नाम नहीं है। सो यार देखो ये एक बैड न्यूज़ है हम लोगों के लिए। और यार मतलब जहाँ तक मेरे को लगा था यार, मतलब आता तो वैसे भी नहीं क्योंकि गेम बैन है, सो यार कोई चांस ही नहीं था। लेकिन यार देखो अपने सर्वर, ठीक है, अपने इंडिया सर्वर में भी कोई ऐसी जो लीक्स नहीं निकल के आ रही है कि गेम आने वाला है। और यार देखो बैक टू बैक अपन चौथा वर्ल्ड सीरीज़ मिस कर रहे लिटरली भाई लोग यार, मतलब कंपटीशन ही नहीं मिल रहा और ना ही हम लोग जा पा रहे वर्ल्ड सीरीज़ के लिए, फ्री फायर वर्ल्ड सीरीज़ के लिए। सो यार बैक टू बैक अपन ने चार free fire world series miss कर दिए है। फिलहाल यहाँ पर अभी अपन आगे बात करते हैं कम्युनिटी में क्या चल रहा है फ्री फायर के। अब देखो यार जॉन्टी भाई की एक क्लिप निकल के आई थी जिसमें जो जॉन्टी भाई बोल रहे थे कि यार फ्री फायर आने के कोई भी चांसेस नहीं है, क्योंकि यार देखो बीजीएमआई के लीक्स निकल रहे, ठीक है, बीजीएमआई के टाइम टू टाइम लीक्स आ रहे कि अब आने वाला है या कल आने वाला है, लेकिन फ्री फायर का ऐसा कोई भी सीन नहीं है। उसी के साथ हमारे जो ग्लोबल स्पोर्ट्स के ओनर है रुशिंद्र सिन्हा, उनका भी जो एक स्टेटमेंट निकल के आया है, किसी ने उनको पूछा क्या तुम फ्री फायर के लाइनअप हायर करोगे, सर इस पर उन्होंने कहा कि फ्री फायर आना इम्पॉसिबल है, लिटरली इम्पॉसिबल बोल दिया उन लोगों ने। और यहाँ पर उन्होंने बोला कि अगर फ्री फायर आ जाता है गलती से, अब देखो यार गलती से यार बोलना ठीक नहीं है, लेकिन आ जाना चाहिए, ठीक है। अगर फ्री फायर आ जाता है वो डेफिनेटली फ्री फायर का लाइनअप हायर लाइनअप हायर करने की सोचेंगे। लेकिन उनका जो स्टेटमेंट था यार दिल दुखाने वाला स्टेटमेंट था मेरा, तो यार मतलब यार काफ़ी बुरा लगा। लेकिन यार देखते होप फॉर द बेस्ट. और यहाँ पर देखो ये काफ़ी रेप्यूटेड पर्सन है, ठीक है, ई स्पोर्ट्स के अंदर ग्लोबल स्पोर्ट्स के ओनर है, इन्होंने कहा है कि फ्री फायर आने के काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा कम चांसेस है। सो यार कुछ सोच समझ के ही कहा होगा और इनके पास अच्छी खासी लीक्स होगी। फिलहाल देखो यार इसको देखते हुए तो यार मतलब गेम का समझ लो यार मई, ठीक है, मई जून तक तो गेम मतलब यार सोच ही छोड़ ही दो यार, मतलब होप ही छोड़ दो कि मई जून तक गेम आने वाला है। लेकिन अगर देखो इस साल आ जाता है गेम बढ़िया है, लेकिन यार अगर नहीं आता इस साल और अगर बीजीएमआई आ जाता है, लिटरली बता रहा हूँ यार सारे बंदे छोड़ने वाले, इसी के साथ मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ A U sports A U sports को तुम लोग जानते होंगे भाई लोग, FREE FIRE ESPORTS के कंटेंट क्रिएटर है। इन्होंने जो एक कम्युनिटी पोस्ट डाला है कि ये जो है फ्री फायर लेफ्ट कर चुके हैं। और यार देखो इसको सुन के भी यार काफ़ी ज़्यादा बुरा लगा, क्योंकि यार देखो ये एक लौते मतलब ये पहले स्पोर्ट्स कंटेंट क्रिएटर थे जो कि जिनको देखना मुझे काफ़ी ज़्यादा पर्सनली काफ़ी ज़्यादा मुझे बहुत अच्छा लगता था। बाकी यार देखो इन्होंने जो है अभी मतलब यार छोड़ दिए फ्री फायर ई स्पोर्ट्स को, और यार इन्होंने कहा कि यार काफ़ी मस्त थी ये जर्नी और यार लव you all guys, इन्होंने ऐसे कम्युनिटी पोस्ट में डाला है। फिलहाल यार देखो एक से एक बैड न्यूज़ आते जा रहे हैं फ्री फायर को लेकर, जो कि यार दिल दुखाने वाला है और यार दिल दुखा भी रहा है। फिलहाल यार होप फॉर दी बेस्ट. अभी बात करते हैं अपन आगे की क्या चल रहा है कम्युनिटी के अंदर।
अब भाई लोग बात कर लेते हैं apart from Free Fire esports. यहाँ पर देखो वैलोरेंट का एक काफ़ी बड़ा इंटरनेशनल टूर्नामेंट हो रहा है, जिसमें जो हमारी इंडियन टीम भी पार्टिसिपेट कर रही है, मतलब उन लोगों को भी इनविटेशन आया है, जो कि हमारी ग्लोबल ई स्पोर्ट्स। और यार देखो इसका जो है वॉच पार्टी होने वाला है, और यार जिस समय ये वीडियो बना रहा हूँ, एडिट कर रहा हूँ, उस समय जो वॉच पार्टी चल रहा है। और यार देखो अगर तुम इंटरेस्टेड हो ई स्पोर्ट्स रिलेटेड के लिए, उस पर जाके तुम देख सकते हो वॉच पार्टी। अब देखो अगर जब ये तुम वीडियो देख रहे हो तब तक जो है ख़त्म हो चुका होगा डे वन। और यार मैं बता दूँ ये जो टूर्नामेंट हो रहा है वो हो रहा है ब्राज़ील के अंदर, और यार हमारी ग्लोबल स्पोर्ट्स भी कम्पीट कर रही है इस टूर्नामेंट के अंदर। सो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है कि बीच में और फ्री फायर स्पोर्ट्स को छोड़ के यार और भी सारे गेम्स जो है, ठीक है, और भी सारे गेम्स के स्पोर्ट्स ग्रो हो रहे हैं इंडिया सर्वर के अंदर। और यार काफ़ी बड़े बड़े यूट्यूबर जो इसकी वॉच पार्टी कर रहे हैं, जैसे हमारे सोल के, ठीक है, सोल के मेंबर इसका वॉच पार्टी कर रहे हैं, और यार ग्लोबल स्पोर्ट्स के मेंबर वॉच पार्टी कर रहे हैं, और भी अदर और के मेंबर जो वॉच पार्टी कर रहे हैं, जो कि यार काफ़ी अच्छी बात है गेम को, ठीक है, गेम को ग्रो करने के लिए और हमारे इंडियन स्पोर्ट्स को ग्रो करने के लिए। फिलहाल देखो इस वीडियो में इतना ही, और अगर तुम्हें इंडियन स्पोर्ट्स के भी बारे में जानना है मुझे कमेंट करके बताना, मैं ट्राई करूँगा कि यार इंडियन स्पोर्ट्स और फ्री फायर स्पोर्ट्स दोनों, ठीक है, दोनों को बैलेंस करूँ एक ही वीडियो के अंदर, और यार ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें बता पाऊँ। फिलहाल वीडियो को ये पर एंड करते हैं, और यार बाय बाय, सब्सक्राइब कर देना अगर वीडियो।